हेलो गाइज, मैं हूं हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार फिर से स्वागत करता हूं तहे दिल के साथ गाइज इस सेशन में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइज, इस सेशन में आप लोगों को पिछले पाँच वर्षों में पूछे हुए antonyms वर्ड का प्रैक्टिस सेट करवाया, करवाया जाता है क्यूज टेस्ट के माध्यम से गाइज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए आज का इस सेशन। और आज हमारा पहला सवाल है गाइज antonyms वर्ड का, डिसअभाउल। डिसअभाउल का एंटोनिम क्या होगा? चार ऑप्शन में से कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा, अप्रूवल। ठीक है ना। देखिए डिसअभाउल का मतलब होता है किसी बात का खंडन करता करना और अप्रूवल का मतलब होता है किसी बात की स्वीकृति करना। Next question, question number two है गाइज, मेलिएबल। मेलिएबल का एंटोनिम बताइए गाइज क्या होना चाहिए? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, इंट्रैक्टेबल। ठीक है, मेलिएबल का मतलब होता है आघातवर्धनीय और इंट्रैक्टेबल का मतलब होता है जिसे नियंत्रित करना मुश्किल हो। Next question, question number three, three है गाइज। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो है गाइज ये रॉन्ग है, रॉन्ग टाइप हो चुका है, इसलिए आप लोग इसको इग्नोर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है गाइज, एक्युमुलेटेड। एक्युमुलेटेड का एंटोनिम क्या होना चाहिए गाइज चार ऑप्शन में से? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number A is the correct answer हो जाएगा। एक्युमुलेटेड का यहाँ जो antonyms होगा वो ए होगा, स्क्वांडर्ड। ठीक है, एक्युमुलेटेड का मतलब होता है जम, जमा, जमा हुआ या तो इकट्ठा। तो यहाँ पर एक स्क्वांडर्ड जो है इसका एंटोनिम, उसका मतलब होता है हिंदी मीनिंग उड़ाया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है गाइज, डिफिडेंट। डिफिडेंट का एंटोनिम क्या होगा बताइए? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। देखिए डिफिडेंट का मतलब होता है संकोची, तो इसका संकोची का जो एंटोनिम होगा गाइज वो क्या हो जाएगा इनमें से, कॉन्फिडेंट। ठीक है, कॉन्फिडेंट का मतलब क्या, विश्वासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फिकल। फिकल का एंटोनिम बताइए क्या होगा चार ऑप्शन में से? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा। देखिए फिकल का हिंदी मीनिंग आता है यहाँ पर ही आपका चंचल या अस्थिर, और फर्म का मतलब होता है आपका अचल या स्थिर। Next question, question number generous. Generous का आप लोग को बताना है एंटोनिम क्या होगा गाइज, जेनेरस वर्ड का। चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है।
जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा। जेनरस का जो एंटोनिम होगा वो होगा स्टिंगी। स्टिंगी, देखिए जेनरस का हिंदी मीनिंग निकल कर आता है गाइज आपका दयालु, कठोर या उपजाऊ बोल सकते हैं। तीन मीनिंग मैंने बताया आप लोग को, दयालु, कठोर या उपजाऊ। तो यहाँ पर स्टिंगी का मतलब होता है डंक मारने वाला या तो कंजूस, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, क्वेश्चन नंबर एट है, बैरन। बैरन का आप लोग को बताना है कि एंटोनिम वर्ड क्या होगा चार ऑप्शन में से। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा। ये क्वेश्चन काफी बार पूछा हुआ है गाइज एसएससी में। देखिए बैरन का हिंदी मीनिंग निकलता है बंजर, और फर्टाइल का जो यहाँ पर option number D is the correct answer हो जाएगा। ऑप्शन डी सही जवाब होगा, याद रखिएगा, है ना। बैरन का जो यहाँ पर एंटोनिम होगा वो फर्टाइल होगा। बैरन का मतलब होता है बंजर और फर्टाइल का मतलब होता है उपजाऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन है गाइज, प्रोफाउंड। प्रोफाउंड का बताइए एंटोनिम वर्ड क्या होना चाहिए चार ऑप्शन में से। बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइज, प्रोफाउंड का जो यहाँ पर एंटोनिम वर्ड होगा वो option number D is the correct answer हो जाएगा। Option D is the correct answer होगा सुपरफिशियल। देखिए प्रोफाउंड का जो हिंदी मीनिंग निकल कर आता है गाइज अथा, है ना। प्रोफाउंड का मतलब होगा अथा, बहुत ज़्यादा। तो सुपरफिशियल का यहाँ पर आ, मतलब निकल कर आता है हिंदी मीनिंग वो होता है अल्पज्ञ, मतलब कि बहुत कम। तो यहाँ पर एंटोनिम क्या होगा, option number D superficial. Next question, question number ten है थियो थियोरेटिकल। थियोरेटिकल का आप लोग को एंटोनिम वर्ड बताना है चार ऑप्शन में से क्या होगा। बहुत इजी है गाइज ये, बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा। थियोरेटिकल का मतलब होता है सैद्धांतिक, और इसका थियोरेटिकल का उल्टा क्या होता है practical. Option number D is the correct answer हो जाएगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है गाइज, मिटिगेट। मिटिगेट का एंटोनिम वर्ड बताइए क्या होगा चार ऑप्शन में से। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। मिटिगेट का मतलब हिंदी निकल आता है, हिंदी मीनिंग निकल कर आता है गाइज कम करना, और इसका एंटोनिम वर्ड वर्ड हो जाएगा क्या होगा, इंक्रीज करना, मतलब कि बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है गाइज, एलिगेंस। एलिगेंस का आप लोग का एंटोनिम बता बताना है क्या होगा एलिगेंस।
बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। देखिए समझिए, एलिगेंस का जो हिंदी मीनिंग निकल कर आता है गाइज यहाँ पर सभ्य या शालीनता, याद रखिएगा। तो इसका एंटोनिम वर्ड होता है ऑप्शन नंबर सी यानी कि ग्रेसलेस। ग्रेसलेस का मतलब होता है असभ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 है गाइज, लिबरेशन। लिबरेशन का एंटोनिम बताइए गाइज क्या होगा। ध्यान रखिएगा ये 5 वर्षों में पूछा हुआ सवाल है, जितने भी मैं एंटोनिम वर्ड्स आप लोग को प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। लिबरेशन का एंटोनिम बताइए क्या होगा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा। लिबरेशन, लिबरेशन का जो एंटोनिम वर्ड हो जाएगा बॉन्डेज होगा, ठीक है ना। लिबरेशन का मतलब होता है गाइज मुक्ति, मुक्ति का मतलब हो गया आज़ादी, है ना। तो यहाँ पर एंटोनिम वर्ड क्या हो जाएगा, चार में से बॉन्डेज सही है, option B is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 14 है गाइज, क्रूएल। क्रूएल का एंटोनिम वर्ड बताइए क्या होगा। देखिए क्रूएल का मतलब होता है गाइज यहाँ पर, और पहले आंसर जान लेते हैं क्या होगा। आंसर होगा option number D is the correct answer हो जाएगा। और हिंदी मीनिंग समझिए गाइज क्या होगा। हिंदी में क्रूएल का मतलब होगा क्रूप, बेढंगा, और यहाँ पर जो सही मीनिंग निकल कर आता है option number D is the correct answer होगा। तो काइंड का मतलब होता है दयालु। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 है गाइज, पैसिमिस्ट का बताइए एंटोनिम वर्ड क्या होगा। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, पैसिमिस्ट, है ना। पैसिमिस्ट का मतलब होता है आशावादी, ठीक है ना। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number B optimist. Optimist का मतलब है आशावादी नहीं होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है गाइज, मैलिस का बताइए एंटोनिम क्या होगा। चार ऑप्शन आप लोग के बीच है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number D is the correct answer हो जाएगा। समझिए मैलिस का हिंदी में नहीं निकल कर आता है गाइज ईर्ष्या या द्वेष रखना, ठीक है ना। तो यहाँ पर ही आ जाता है option number D is the correct answer, goodwill. Goodwill का मतलब होता है दोस्ताना प्रवृत्ति का, यानी किसी पे भरोसा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, अ, 17 है गाइज, जेनेलियल। जेनेलियल का बताइए कि एंटोनिम वर्ड क्या होगा। जेनेलियल, जेनियल, जी बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। जेनियल का जो यहाँ पर एंटोनिम वर्ड हो जाएगा वो सही है, ऑप्शन नंबर सी हॉस्टाइल। देखिए जेनियल का मतलब होता है मित्रवत, यानी कि दोस्ती पूर्वक व्यवहार करना। हॉस्टाइल का मतलब होता है शत्रुतापूर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है गाइज आप लोग के बीच में, इमिनेंट। इमिनेंट का बताइए कि एंटोनिम वर्ड क्या होगा चार ऑप्शन में से गाइज।
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा ऑर्डिनरी। देखिए इमिनेंट का जो हिंदी मीनिंग निकल, निकल कर आ जाता है गाइज, देखिए ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी हो जाएगा, option number B is the correct answer. Eminent का समझिए हिंदी मीनिंग होता है प्रसिद्ध, है ना, यानी कि विख्यात है, फेमस है। तो यहाँ पर ही option B is the correct answer हो जाएगा ऑर्डिनरी। ऑर्डिनरी का मतलब होता है सामान्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 है गाइस, फ्रैंगिल का बताइए कि एंटोनिम वर्ड क्या होगा चार ऑप्शन में से। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा टफ। फ्रैंगिल का मतलब होता है आपका हिंदी मीनिंग कमजोर या आसानी से टूटने वाला। इसका उल्टा क्या हो जाएगा गाइस, टफ यानी कि कठिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 है गाइस, क्राउडेड का बताइए कि हिंदी मीनिंग बोले एंटोनिम वर्ड क्या होगा गाइस, क्राउडेड। जी गाइस बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer हो जाएगा। और समझ लीजिए क्राउड का जो सही मीनिंग हो जाएगा option number B is the correct answer होगा, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इम्प्टी। इम्प्टी मतलब पूरी तरह से खाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 है गाइस, ऑब्लिगेटरी का एंटोनिम वर्ड बताइए चार ऑप्शन में से क्या होगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। समझिए ऑब्लिगेटरी का मतलब होता है कानूनन जरूरी, जो कानून के नज़र में जरूरी हो वो होता है ऑब्लिगेटरी कहलाता है। और वॉलंटरी का मतलब हो गया आपका स्वैच्छिक, यानी कि अपने इच्छा अनुसार। तो यहाँ जो ऑब्लिगेटरी का एंटोनिम होगा option number C is the correct voluntary होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22 है गाइज, कोहेरेंट। कोहेरेंट का बताना है आप लोग का एंटोनिम वर्ड क्या होगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा कोहेरेंट का। डिसऑर्गेनाइज्ड, कोहेरेंट का मतलब है सुमेल, मतलब कि मेल हुआ हुआ, सुमेल बहुत अच्छी तरह से मेल किया हुआ। और डिसऑर्गेनाइज का मतलब होता है कि आपका इसको डिसऑर्गेनाइज का मतलब ऑर्गेनाइज का व्यवस्थित करके रखना, अव्यवस्थित करना डिसऑर्गेनाइज कहलाता है। तो यहाँ कोहेरेंट का जो एंटोनिम वर्ड होगा वो सही होगा, option number D is the correct answer हो जाएगा, डिसऑर्गेनाइज्ड। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 है गाइज, ब्रूटल का बताइए कि एंटोनिम वर्ड क्या, क्या होगा गाइज, ये काफ़ी बार पूछा हुआ है एसएससी में।
बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number D is the correct answer हो जाएगा, ह्यूमैन, ह्यूमैन, ठीक है, ह्यूमैन। देखिए ह्यूमन का होता है, ह्यूमैन हो गया, ठीक है ना। ब्रूटल का हिंदी मीनिंग निकल कर आता है गाइस क्रूर, तो क्रूर का जो उल्टा वर्ड होना चाहिए वो क्या हो गया, दया से भरा हुआ। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number D human. Next question है क्वेश्चन नंबर 24 है गाइस, इंडोलैंड का बताइए एंटोनिम वर्ड क्या होगा गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा। इंडोलेंट का हिंदी मीनिंग निकल कर आता है आलसी, और डिजी डिलीजेंट, डिलीजेंट का मतलब होता है मेहनती। तो यहाँ पर इंडोलेंट का जो होगा एंटोनिम वर्ड वो डिलीजेंट हो जाएगा, यानी कि मेहनती। इंडोलेंट का मतलब होगा आलसी, तो डिलीजेंट का मतलब हो गया मेहनती। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, और आज का हमारा लास्ट सवाल है गाइस 25 क्वेश्चन। इस सेशन में मैं आप लोग को 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा रहा हूँ गाइस एंटोनिम वर्ड का। एड्रॉइड का बताइए कि एंटोनिम वर्ड क्या होगा गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। देखिए एड्रॉइड का मतलब होता है निपुण, किसी चीज में एकदम निपुण होना यानी एक्सपीरियंस होना। तो क्लुमसी का मतलब हो जाता है बेढंगा, मतलब कि निपुण ना होना किसी चीज में, बेढंगा होना जैसे तैसे, ठीक है। तो इसका सही मीनिंग हो जाएगा guys option number C is the correct answer हो जाएगा। एड्रॉइड का जो एंटोनिम होगा क्लुमसी। तो गाइज ये हुए आज के हमारे टॉप 25 antonyms words जो कि पिछले 5 वर्षों में पूछे हुए antonyms words है गाइज, और एसएससी के बच्चों के लिए खासकर बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइज। ये, ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा गाइज कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर फीडबैक दीजिएगा। सेशन अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ में दोस्तों के बीच में शेयर जरूर कर दीजिएगा, भूलिएगा मत। और चैनल पर नए हैं तो गाइस सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटे को भी हिट करके ऑन कर लीजिएगा ताकि आप लोग को वीडियो का नोटिफिकेशन सही समय पर पहुंच जाए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।